ये कई बार क्लास में पढ़ाई गई न्यूज है, आज फिर से पढ़ानी है। क्यों पढ़ानी है? क्योंकि साहब आज एक बहुत बड़ा इसके अंदर अपडेट देना है। क्या है साहब? भारत में दो नदियों को जोड़ने के लिए फाइनली केंद्र सरकार के कैबिनेट ने, यानी कि उस मिनिस्ट्री ने जो पैसा देती है, उसने चौवालीस हजार छह सौ पांच करोड़ रुपए सैंक्शन कर दिए कि लीजिए नदियों को जोड़ दीजिए। किस नदी को जोड़ना है जी? केन और बेतवा नदी को जोड़ना है जी। केन और बेतवा कौन है जी? ये सर यमुना नदी की सहायक नदियां हैं जी। चंबल, सिंध, बेतवा, केन ये नदियां हैं। चंबल नदी ये यमुना नदी की सहायक नदियां हैं, जिनमें से केन नदी का पानी बेतवा नदी के अंदर डाला जाएगा, यानी कि इसका पानी इसमें डाला जाएगा। और खर्चा कितना आएगा? चौवालीस हजार करोड़ रुपए का, साढ़े चौवालीस हजार करोड़ रुपए का आएगा। और इस कार्य के लिए मेरे प्यारे साथियों हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा पैसा दे दिया गया है, यानी कि केंद्र सरकार ने हाल ही में केन बेतवा river interlinking परियोजना में कैबिनेट ने नदियों को आपस में जोड़ने की प्रक्रिया के लिए मंजूरी दे दी है। यानी कि अब तक केवल प्लानिंग ही प्लानिंग चल रही थी। आपको जान के आश्चर्य होगा, जैसे आज आप लोग 2022 का यूपीएससी लिखेंगे तब भी चंबल, सिंध, बेतवा, केन नदियां पढ़ के जाएंगे। वर्ष 2005 में जो बच्चे यूपीएससी लिख रहे थे वो भी इसको पढ़ के गए थे, और आ 2008 से लेकर के और अब तक यह हर बार सुर्खियों में रहा है। यानी कि भाई साहब सबसे पहली बार चर्चा इसकी 2005 में हुई थी, 15 साल बाद जाके पैसा छूटा है। और हालत यह है जनाब कि चर्चा के बाद 2008 में इसको थोड़ा स्पीड अप किया गया था, प्रोजेक्ट फाइल वगैरह बनाई गई थी, अब जाकर के पैसा इस पे रिलीज होना शुरू होगा। आज के बाद से 8 साल इसको बनाने में लगेंगे, यानी अगले 8 साल तक भी आप इसको परीक्षा के लिए उपयोगी पा सकते हैं। भारत का पहला अंतरराज्यीय नदी जोड़ो परियोजना ये होने वाला है। कमेंट बॉक्स में बता दो, हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा नदियों को आपस में जोड़ने के लिए एक संगठन की स्थापना की गई है, उस संगठन का नाम क्या है, जिस पर मैंने अलग से वीडियो भी डाल रखा है, आप चाहें तो देख सकते हैं। टेक्निकल टीम जगी हुई हो तो कमेंट बॉक्स में उसको पिन भी कर सकती है। जी हां, नीरा नाम से प्रोजेक्ट, निशा और विशाल बिल्कुल सही जवाब दिया आपने। नीरा नाम से प्रोजेक्ट है साथियों, जो भारत के अंदर नेशनल इंटरलिंकिंग अथॉरिटी के रूप में डेवलप किया जा रहा है। नीरा रिवर इंटरलिंकिंग के लिए डेवलप किया जा रहा है, ठीक है ना। तो नीरा नाम से जो संस्था इन्होंने बनाई है उसका एक्शन शुरू हो गया है। उसने बकायदा अपने द्वारा एक स्पेशल पर्पस यूनिट का निर्माण कर दिया है, जो इस कार्य को करने के लिए, क्रियान्वित करने के लिए अब एक्शन लेने वाली है। इसके लिए बकायदा Ken Betwa link authority project का निर्माण किया जाएगा, यानी कि यहां पर के बी एल यानी कि Ken Betwa link project authority, इसका अलग से निर्माण किया जाएगा नीरा के तहत, जो ये सारे कार्य करेगी, ठीक है ना। चलिए अब यहां पर देखते हैं क्या कुछ आता है। साथियों 44,605 करोड़ रुपए की कुल लागत इसमें आने वाली है। आठ साल में यह परियोजना पूरी होगी। परियोजना के लाभ सुन लीजिए। परियोजना के लाभ यह हैं, इसमें 103 मेगावाट जल विद्युत यानी कि पानी से बिजली का उत्पादन किया जाएगा, हाइड्रो पावर का उत्पादन किया जाएगा और 27 मेगावाट सोलर एनर्जी का उत्पन्न करने की परियोजना बनाई गई है इस प्रोजेक्ट के माध्यम से। इसके साथ साथ इसको बनाने के लिए केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट प्राधिकरण नामक एक स्पेशल पर्पस व्हीकल की स्थापना की जाएगी। याद करिएगा, मैंने आपसे कहा था कि नीरा जो है, नेशनल इंटरलिंकिंग रिवर अथॉरिटी, ये तो जल शक्ति मंत्रालय के अधीन बनाई गई सबसे बड़ी बॉडी है। इसके अधीन एक स्पेशल पर्पस व्हीकल एसपीवी का निर्माण किया जाएगा। उस एसपीवी का नाम क्या है? तो ये रहा Ken Betwa link project authority, KBLPA। Ken Betwa link project बोले तो परियोजना, अथॉरिटी बोले तो प्राधिकरण, इसका निर्माण किया जाएगा। याद कर लेना, जैसे आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हो उत्तर प्रदेश में जो अभी पूर्वांचल हाईवे बना है या इससे पहले आगरा लखनऊ हाईवे बना था, जो हम एक्सप्रेस हाईवे बनाया था, ये कौन सी अथॉरिटी ने बनाया था? अथॉरिटीज के नाम कई बार पूछ लिए जाते हैं, जल्दबाजी में आप लिख के आ सकते हैं एनएचएआई वगैरह वगैरह, लेकिन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, फटाफट बताइए कौन है। हम्म इसके साथ साथ इसका निर्माण किया गया, ठीक है। केन बेतवा रिवर इंटरलिंक परियोजना के अंतर्गत सरकार ने अब जो यहां पर इंपॉर्टेंट, ये देखिए कुल मिलाकर के मोदी जी की स्लाइड पर लगे हुए ये एक दो तीन चार और यहां पर बाकी चार, यदि ये आपको पॉइंट याद हैं तो इसके अलावा कुछ याद नहीं करना है। मैं साइड में हट जाऊं तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, यही आपको चीज याद रखनी है। कैबिनेट का निर्णय है, आठ दिसंबर का निर्णय है, पढ़ाते हुए हमको आज का दिन आ गया है, ठीक है ना। इसमें क्या है, हाँ जी विद्यार्थी है प्रियांशु, उन्होंने सही आंसर दे दिया है, बिल्कुल प्रियांशु का आंसर सही है, आरती प्रजापत का सही है, बिल्कुल सही है, और केशव मिश्रा का भी सही है। उपेडा नाम से साथियों संस्था बनाई गई थी, यूपीआईईडीए, उपेडा नाम से, उत्तर प्रदेश के नाम से उपेडा, और यही उपेडा है जो गंगा एक्सप्रेसवे का निर्माण भी करेगी, पूर्वांचल का भी की है। ऐसे ही साथियों ये आपको याद रखना है, क्या नाम है, केबीपीएलए है ना, तो ये निर्माण करेगी इसका। इसमें क्या होने वाला है आइए अब मैं आपको बताता हूं साथियों। इस रिवर लिंकिंग परियोजना के अंदर पहली बार भारत में दो राज्यों के बीच में नदियां आपस में जुड़ने वाली हैं। अच्छा, मैं थोड़ा सा डिटेल में चलूं उससे पहले मैं आपको बता दूं होने वाला क्या है। होने वाला यह है जी कि यमुना नदी जो है ना, यमुना, अपनी यमुना जो यमुनोत्री से आ रही है, वही यमुना जो इलाहाबाद यानी प्रयागराज में जाकर गंगा जी में मिलती है, उस यमुना नदी की सहायक नदियों में केन और बेतवा नदी के नाम आते हैं। मेरे प्यारे साथियों, यहां पर यह जो आपको दिख रही है यह है बेतवा नदी और यहां पर आपको दिख रही है that is पन्ना नदी। यहां पर पन्ना नदी में पानी ठीक ठाक है। पन्ना नदी का पानी यहां से ले जाकर के बेतवा नदी के अंदर डाला जाएगा। साथियों, यह मसला जो है दो राज्यों के बीच में बटेगा। दो राज्य कौन-कौन से हैं? तो मध्य प्रदेश के तो छतरपुर, पन्ना और टीकमगढ़। ध्यान से सुनिएगा, तीन राज्य मध्य प्रदेश के जिनको पानी मिलने वाला है और तीन राज्य उत्तर प्रदेश के जिनमें नाम है बांदा, महोबा और झांसी। इन छह जिलों को पूरी तरह से पैसा मिलने वाला है, यानी दो राज्यों के छह जिले, तीन मध्य प्रदेश के, तीन उत्तर प्रदेश के, इनको इस कार्यक्रम के बाद सूखे से राहत मिल जाएगी, जिसमें कि 1.26 लाख हेक्टेयर भूमि की सिंचाई हो पाएगी, बासठ लाख लोगों को पीने का पानी उपलब्ध हो पाएगा। और चूंकि यह पूरा की पूरा क्षेत्र Bundelkhand क्षेत्र कहलाता है, तो Bundelkhand क्षेत्र के अंदर अब यहां से जब पानी की व्यवस्था हो जाएगी तो सामाजिक और आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा मिलेगा। आपको कुछ और बातें भी मैं बता देता हूं जो इंपॉर्टेंट रूप से आपको पता होनी चाहिए, जो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है। आपको साथियों जो सबसे इंपॉर्टेंट बात पता होनी चाहिए, इसमें यह जो पानी बहने वाला है यह एक कैनाल के माध्यम से, नहर के माध्यम से बहने वाला है और उस नहर की जो लंबाई है वो 221 किलोमीटर के आसपास रखी गई है, है ना। 221 किलोमीटर की नहर है, इसमें 2 किलोमीटर तक पानी दिखेगा ही नहीं, अर्थात पानी टनल में से होकर के बहेगा। यानी कि पानी को बहाने के लिए जैसे सड़क पे से गाड़ी निकलती है, टनल में से ऐसे 2 किलोमीटर की टनल के माध्यम से पानी जाएगा। यानी कि 221 किलोमीटर के साथ में 2 किलोमीटर की टनल भी यहां पर निर्मित की जा रही है, जिसमें से पानी को प्रवाहित किया जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर आपको यह बात समझ में आ जानी चाहिए जो हमने आपको बताने का प्रयास किया है। साथियों, यहां पर बहुत सी बातें और पूछी गई, जैसे परेशानियां क्या होंगी। परेशानियों में सबसे ऊपर परेशानी रखी गई है कि मध्य प्रदेश का जो क्षेत्र है उसमें पन्ना नामक स्थान पर पन्ना टाइगर रिजर्व है और उस पन्ना टाइगर रिजर्व का 10% हिस्सा इस क्षेत्र के अंदर डूब जाएगा, यानी कि पन्ना टाइगर रिजर्व का 10% हिस्सा इसकी वजह से प्रभावित हो जाएगा। साथियों, कहा जा रहा है कि ऐसा होने से लगभग 9000 हेक्टेयर भूमि जल के अंदर समा जाएगी, क्योंकि अल्टीमेटली टनल, टनल जो कैनाल जो निकलेगी, टनल जो निकलेगी वो जमीन से ही तो जाएगी, इसमें इतना हजार हेक्टेयर भूमि जलमग्न हो जाएगी। पन्ना टाइगर रिजर्व जो है उसका बहुत सा हिस्सा प्रभावित होगा। वो पन्ना टाइगर रिजर्व जिसमें लगभग 30 टाइगर रहते हैं, तेंदुए, गिद्ध, भालू, घड़ियाल रहते हैं, उनके जीवों को फर्क पड़ेगा। लगभग 1600 के आसपास परिवारों को यहां से विस्थापित करना पड़ेगा। इतना वन भूमि जो है यहां पर प्रभावित हो जाएगी। साथियों, इस पूरी प्रक्रिया के अंदर ken betwa link pariyojna जो है, इसमें वर्ष 2007 में एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने इस काम को करने की इजाजत दे दी थी। उन्नीस, अगर हम बात करें तो सबसे पहले बातचीत तो 80 के दशक में हुई। अटल जी की जब सरकार आई तो उस दौरान इस पे कार्य करने की फाइलिंग शुरू हुई, ऐसा कहते हैं। इसके बाद में चर्चा ही चर्चा चली आ रही थी। फाइनली अब जाकर के इसके ऊपर पैसा अलाउ किया गया है। इस पैसे के अंदर मैं आपको बता दूं 44,000 करोड़ रुपीस दिए जा रहे हैं, जिसमें से 39,000, याद रखिएगा 39,317 करोड़ रुपए तो केंद्र सरकार अपनी तरफ से खर्च करने वाली है दोनों राज्यों के लिए, यानी केंद्र सरकार के द्वारा पैसा दिया जा रहा है। और लगभग 3000 करोड़ रुपया जो है बाकी जो बचा हुआ पैसा है वो दोनों राज्य आपस में मिलकर के खर्च करेंगे। ये उन राज्यों को दिया गया पैसा है। बड़ा सवाल बनता है, आप बार-बार कह रहे हैं कि भारत का पहला इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट है, क्या इससे पहले भी भारत में river interlinking project हुआ है? जी हां, भारत में इससे पहले पेरियार जो नदी है उसके ऊपर, मतलब केरल के अंदर river interlinking project हुआ था, जो कि केरल की है। अठारह के अंदर यह घटना हुई थी। पेरियार बेसिन से पानी निकाल करके वैगई नदी के बेसिन के अंदर डाला गया था। आप पूछेंगे सर यह पानी जब यहां से यहां डाला जाएगा तो तरीका क्या करा जाएगा? इस कार्य को करने के लिए साथियों यहां पर एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए डैम का निर्माण किया जाएगा, यानी डैम के माध्यम से पानी पहुंचाया जाएगा। इसके बारे में ऑलरेडी यूपीएससी प्रश्न पूछ चुकी है, आपके अभ्यास के लिए प्रश्न मैंने दे भी दिया है। जो जानकारी आप मेरे साथ लिख पाए बहुत अच्छा है, नहीं लिख पाए परेशान ना हो। क्लास के अंत में संपूर्ण जानकारी हमारे Telegram channel Ankit Awasthi sir और जीके बाय Ankit Avasthi sir पर उपलब्ध हो जाएगी। इतनी बात समझ में आ गई। आप चाहते हैं Unacademy के साथ पढ़ना तो Unacademy पर हमारे ऑफर्स चल रहे हैं, संडे के दिन टेस्ट है। और हाँ, एक महत्वपूर्ण जानकारी और जान लीजिए, और वो जानकारी ये है कि Unacademy पर कल संडे के दिन भी मेरा टेस्ट है, जो कि आपके आरएनए का टेस्ट है, जो हमने इस वीक में पूरा आरएनए पढ़ा है, इसका टेस्ट है, याद कर लीजिएगा। और ये जो टेस्ट रखा जा रहा है, ये टेस्ट का टाइमिंग रखते हैं अपन टेन थर्टी। टेन थर्टी पर आपका सुबह मॉर्निंग में टेस्ट है, आप सभी लोग उसमें उपस्थित हो जावें, ठीक है ना। सुबह दस बज के तीस मिनट पर आपका सुबह आरएनए का टेस्ट है। Unacademy पर यदि आप चाहते हैं हमारे साथ कोर्स परचेज करना तो Unacademy पर यूपीएससी का सब्सक्रिप्शन 44,000 में है, आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें आपको प्री प्लस मेंस का कोर्स दिया जाता है। और ऑप्शनल के लिए अगर आप चाहते हैं तो आप हमारे साथ में एक कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको ट्वेंटी टू, ट्वेंटी फोर थाउजेंड के अंदर जो है वो ऑप्शनल का कोर्स भी मिलता है। ये सब जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। Unacademy की स्पेशल क्लास का आपका जो एंट्री है वो एकदम फ्री है। मेरा रेफरल कोड अंकित टेन है, उसका उपयोग करें। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें, अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित महसूस करें।